बोलो बम बम महादेव बम बम। देवी और सज्जनों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel Mishra for you पर में। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं मेष राशि वालों के बारे में एक जनवरी से लेकर के तेरह फरवरी तक की कहानी सुनाने जा रहा हूं कि आपके लिए ये समय आखिर कैसा रहने वाला है, किस मामले में बढ़िया रहेगा, किस मामले में खराब रहेगा। इसी विषय पर आज के इस वीडियो में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। देवी और सज्जनों, आपको बता दूं कि मेष राशि वालों को जनवरी और फरवरी महीने में धन के साथ साथ मान सम्मान की भी प्राप्ति के बहुत विशेष योग बन रहे हैं। आज के इस वीडियो में बड़ा डिटेल्ड जानकारी मैं आपको देने की कोशिश करूंगा। देवी और सज्जनों, ये जो हमारी जानकारी है वो चंद्र राशि पर आधारित है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि मेष राशि के वो जातक जिनकी जन्म राशि मेष है वो भी इस वीडियो को देख सकते हैं और जिसकी नाम राशि मेष है वो भी इस वीडियो को देख सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दूं देवी और सज्जनों कि जिसकी जन्म राशि मेष है उसके लिए तो उसकी जन्म कुंडली देखनी पड़ेगी कि उसकी जन्म कुंडली में चंद्रमा कहाँ बैठा हुआ है। लेकिन जिसकी नाम राशि मेष है उसके लिए मैं अभी उसको क्लियर कर देता हूं, उसके नाम का अक्षर बता देता हूं। अगर आपके नाम का देवी और सज्जनों पहला अक्षर है चू, चे, चो, ला, ली, लू, ले, लो और अ, इसमें से किसी भी अक्षर से अगर आपका नाम शुरू होता है तो आपकी राशि मेष हुई। जैसे कि अ से किसी का नाम अमृत है तो उसकी राशि मेष हो गई। इसीलिए जैसे कि लो से किसी का नाम लोखन है तो उसकी राशि मेष हो गई। जैसे ले से किसी का नाम लेह है तो उसकी राशि मेष हो गई। जैसे लू है, लू से किसी का नाम जो है सो आ, लूलन है तो उसकी राशि जो है सो मेष हो गई। इत्यादि नाम के तो अक्षर हैं, आप तो नाम बेहतर मुझसे जानते होंगे। आइए अब मैं आपको बताता हूं कि किस आधार पर मैं राशिफल बताने वाला हूं। देवी और सज्जनों, ये मेष राशि वालों की जनवरी महीने की कुंडली है, जिसमें 15 जनवरी तक सूर्यदेव आपके कुंडली के यहाँ पर में आ, दसम भाव में मकर राशि में रहेंगे और 15 जनवरी के देवी और सज्जनों 15 जनवरी से सूर्यदेव मकर राशि में प्रवेश कर जाएंगे, यानी कि 15 जनवरी से लेकर 13 फरवरी तक आपके कुंडली के दसम भाव में रहेंगे।
और 15 जनवरी से पहले पहले सूर्यदेव आपके कुंडली के नवम भाव में यानी कि धनु राशि में ही रहेंगे। देवी और सज्जनों, 15 जनवरी को जो सूर्यदेव कुंडली के दसम भाव में मकर राशि में प्रवेश करेंगे, आप चाहो तो मैं उसका समय, घंटा, मिनट भी बता सकता हूं कि कितने बज के कितने मिनट में प्रवेश करेंगे। इसका अर्थ ये हुआ कि आपके जीवन में होने वाली घटनाओं का मैं तारीख बाई तारीख वर्णन कर सकता हूं। देवी और सज्जनों, 15 जनवरी 2024 सोमवार को दो बज के चौवन मिनट यानी कि टू फिफ्टी फोर ए एम यानी कि भोर में, सुबह में सूर्यदेव का प्रवेश मकर राशि में होगा। इसीलिए 15 तारीख को ही इस बार मकर संक्रांति मनाई जाएगी। आइए देवी और सज्जनों, चर्चा को आरंभ करें, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि जो लोग मुझसे अपनी जन्म कुंडली अथवा हस्तरेखा के अनुसार अपने भविष्य के बारे में मुझसे जानना चाहते हैं, पूरी गारंटी के साथ वो लोग मेरे व्हाट्सएप पर मैसेज करें seven zero six two seven five seven double nine six. इस नंबर पर मैं जब आप मैसेज करेंगे तो आपको उचित शुल्क के बारे में बताया जाएगा। जो हस्तरेखा और जन्म कुंडली देखने की फीस है, उस फीस को जमा करके आप इसके बारे में जानकारी प्राप्त कर पाएंगे। आइए देवी और सज्जनों, चर्चा को आरंभ करते हैं। सबसे पहले आप ये जानने का प्रयास करें कि आपके लिए जो है सो पंद्रह जनवरी तक का समय आखिर कैसा रहेगा, क्योंकि 15 जनवरी तक सूर्यदेव आपके कुंडली के नवम भाव में है और सूर्यदेव के देवी और सज्जनों नवम भाव में बैठने के कारण 15 जनवरी तक की कहानी पहले बताता हूं। 15 जनवरी तक आप योगी जैसा व्यवहार करेंगे, यानी कि योगी बन जाएंगे। आप पूर्ण रूप से योग में रत रहेंगे। आपको जो है सो किसी से लोभ लालच ज्यादा नहीं रहेगा, योग में आ जाएंगे आप। देवी और सज्जनों, तपस्वी जैसा व्यवहार करेंगे आप, तप ज्यादा करेंगे, तपस्या ज्यादा करेंगे, अपने तपस्या को, अपने काम को ही पूजा मान करके आप उसमें लगे रहेंगे। इतना ही नहीं देवी और सज्जनों, 15 जनवरी तक आपके सदाचार की भी चर्चा होगी। आप सदाचारी बने रहेंगे, आपके चरित्र की, आचरण की भी हर तरफ चर्चा होगी, आपके बारे में हर तरफ प्रशंसा होगी। लोगों को ये मानना होगा, लोगों को ये कहना पड़ेगा कि अगर तुम्हें कुछ सीखना है तो सीखो इस मेष राशि वाले जातक से, इसकी आचरण देखो, इसके व्यवहार देखो, इसका सदाचार देखो। देवी और सज्जनों, आप सदाचारी बने रहेंगे। इस समय में आप में लीडरशिप क्वालिटी भी डेवलप होगा। आप एक अच्छे नेता वर्ग के लोग भी बनेंगे। जो नेता वर्ग के लोग हैं उनमें और ज़्यादा लीडरशिप क्वालिटी आएगी और उनका प्रमोशन होगा। वो एक पद से दूसरे पद पर जा सकते हैं, लोअर से हायर क्लास उनकी इमेज जो है सो बन सकती है। अगर आप ग्रुप में काम करते हैं कहीं पर भी किसी कंपनी वगैरह के लिए, तो इस समय में आपको टीएल वगैरह, टीम लीडर वगैरह बनाया जा सकता है, आपके प्रमोशन वगैरह हो सकते हैं, क्योंकि इस समय में आपके प्रमोशन के भी विशेष योग जो है सो बन रहे हैं। अच्छा, जो ज्योतिषी वर्ग के लोग हैं और वो अगर मेष राशि के हैं तो 15 जनवरी तक उनका बिजनेस व्यवसाय अच्छा चलेगा, खूब धन कमाएंगे। जो ज्योतिषी वर्ग के लोग नहीं हैं, ऐसे ही सामान्य मेष राशि के हैं, तो उनको ज्योतिष विद्या में खूब रुचि जागृत होगी और उधर वो खूब ज्ञान अर्जन करने की कोशिश करेंगे। देवी और सज्जनों, इस समय में आप साहसी बने रहेंगे, आपके साहस की चर्चा होगी, आप बहुत ज़्यादा साहस के साथ जो है सो काम करेंगे, उस काम को भी कर देंगे जिस काम को करने में लोग डरते हैं, जिनको डर लगता है कि इस काम को आखिर कैसे किया जाए, आ, हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, वो बात जो है। वाहन का सुख भी आपको मिलेगा, वाहन सुख जो है सो आप भोग पाएंगे, यानी कि अपने मनपसंद गाड़ी चलाने का अवसर मिल सकता है। आप अपने इच्छा अनुसार जिस गाड़ी को चलाने की लंबे समय से इच्छा थी वो गाड़ी या तो चला सकते हैं, अथवा इस महीने में गाड़ी वगैरह 15 जनवरी तक कुछ खरीद भी सकते हैं। देवी और सज्जनों, इस समय में भाइयों का भी आपको सुख मिलेगा, भाइयों से भी लाभ मिलेगा, भाइयों के भी सुख मिलने का योग है। देवी और सज्जनों, आज जो वीडियो मैं बना रहा हूँ, आज मेरे साथ मेरा बेटा यानी कि विवस्वान भी है, बीच बीच में ये भी अपना वीडियो में आवाज़ दे रहा है, तो उससे डिस्टर्ब ना हो तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। देवी और सज्जनों, सूर्य की यहाँ से सप्तम दृष्टि जो है सो कुंडली के तीसरे भाव पर में है, और कुंडली के तीसरे भाव पर में सप्तम दृष्टि ये दर्शाता है कि आप इस समय में कुलीन कहलाएंगे, अच्छे कुल खानदान में आपकी गिनती होगी। आप ऐसे कर्म करेंगे, आपका कर्म इतना बढ़िया रहेगा कि आपकी गिनती एक कुलीन परिवार के व्यक्ति के तौर पर की जाएगी। देवी और सज्जनों, इतना ही नहीं, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि तीसरे भाव पर सप्तम दृष्टि है जो आपको हर तरफ से मान सम्मान की प्राप्ति करवाएगा, राजमान्य बनाएगा। जो राजा राजा समान व्यक्ति हैं, समाज के बड़े लोग हैं, प्रतिष्ठित लोग हैं, जिनके सामने आपकी पहले कुछ वैल्यू कम थी, उनके सामने भी आपकी इज्जत प्रतिष्ठा खूब होगी। वो लोग भी आपको मान सम्मान देंगे और समाज के लोग भी आपको खूब प्रतिष्ठा देंगे। अगर आपको आपका कोई बड़ा भाई है, बड़े भाई बहन है, अथवा बड़ा भाई बहन समान व्यक्ति है, सीनियर्स वगैरह है, तो उससे जो है सो बहुत ज़्यादा सुख की अभिलाषा ना रखें, बहुत ज़्यादा सपोर्ट की अभिलाषा ना रखें, आपके लिए वो ठीक नहीं है। इस समय में आप उद्यमी बने रह सकते हैं। इस समय में आप में शासन करने की क्षमता जागृत हो सकती है। आप एक अच्छे शासक के तौर पर में जो है सो काम कर सकते हैं। देवी और सज्जनों, आपके पराक्रम की क्या बात की जाए, इस समय में अपने पराक्रम के बदौलत, अपने ताकत के बदौलत, अपने बाहुबल के बदौलत बड़े-बड़े जंग को जीत लेंगे, यानी कि बड़ी-बड़ी समस्या का समाधान भी आप कर लेंगे और हर प्रकार के परेशानी से आप बाहर आने का खुद के बदौलत प्रयास करेंगे। देवी और सज्जनों, सूर्य 15 जनवरी को कुंडली के दसम भाव में, यानी कि यहाँ पर में जब आ जाएंगे, यानी कि मकर राशि में दो बज के चौवालीस मिनट ए एम में हमने जो आपको बताया सुबह सुबह का समय चौवन बज के दो बज के चौवन मिनट ए एम में, यानी कि 3 बजे के करीब सूर्यदेव जब कुंडली के दसम भाव में आ जाएंगे मकर राशि में, तो इसका क्या प्रभाव होगा उसको देखिए। सूर्यदेव कुंडली के दसम भाव में बैठे हुए हैं और दृष्टि इनकी चौथे भाव पर में है, इसका क्या प्रभाव होगा पहले दृष्टि को ही समझते हैं, फिर उस जिस भाव में है उसके फल को समझेंगे। देवी और सज्जनों, चौथे भाव में सूर्यदेव की दृष्टि पड़ने के कारण आपको इस समय में सुख की प्राप्ति का योग है। जो भी लोग 22-23 वर्ष की उम्र से ऊपर के होंगे उनको सुख की प्राप्ति होगी। माता से भी आपको विशेष लाभ का इस समय में 15 जनवरी दो बज के चौवन मिनट ए एम यानी कि भोर के बाद, सुबह के बाद आपको ये सब फल मिलना शुरू होगा जो 13 फरवरी तक मिलेगा। आपको सुख प्राप्ति का तो योग बन ही रहा है, साथ ही साथ माता से भी विशेष लाभ का, माता से भी विशेष सुख का योग बन रहा है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि वाहनों का सुख भी आपको इस समय में प्राप्त होगा। इस समय में आपके स्वाभिमान की रक्षा करेंगे भगवान, आप स्वाभिमानी बने रहेंगे, आप स्वाभिमानी बने रहेंगे, आपके स्वाभिमान की रक्षा जो है सो ईश्वर करेंगे और आपके ऊपर में किसी का धौंस वगैरह अगर कोई जमाना चाहे तो वो नहीं जमा पाएगा। ये तो हुआ चौथे भाव पर दृष्टि। लेकिन कुंडली के दसम भाव में जो सूर्यदेव बैठे हुए हैं इसका आखिर क्या अर्थ है, इसको समझिए। दसम भाव में बैठने के कारण आप इस समय में प्रतापी बने रहेंगे, आपके प्रताप की चर्चा हर तरफ होगी, आपके बारे में चर्चा होगी, आपके प्रताप की चर्चा होगी। आप इस समय में एक व्यवसाय कुशल व्यक्ति के तौर पर में अपने बिजनेस फील्ड में भी जाने जा सकते हैं, क्योंकि आपके व्यवसाय की चर्चा, आपके काम धाम करने का ढंग, आपके काम करने का रंग का चर्चा भी होगा। क्योंकि इस समय में बिजनेस व्यवसाय में आपसे चतुर, आपसे कुशल, आपसे ज़्यादा व्यवहारिक खोजना व्यक्ति मुश्किल हो जाएगा। महर्षि कहते हैं कि हर लब्ध प्रतिष्ठित व्यक्ति के द्वारा आपको प्रतिष्ठा की प्राप्ति होगी। जितने भी ऐसे व्यक्ति हैं जिनको खुद प्रतिष्ठा प्राप्त है, जो खुद प्रतिष्ठित हैं, ऐसे सभी लोगों से आपको प्रतिष्ठा की प्राप्ति होगी। जो लोग मंत्री बनना चाहते थे, विधायक हैं, सांसद हैं, एमपी, एमएलए, एमएलसी वगैरह हैं, उन लोगों को इस समय में मंत्री वगैरह बनने के भी योग हैं। जो मेष राशि के हैं उन लोगों का प्रमोशन वगैरह हो सकता है, लेकिन एक बार कुंडली की जांच जरूर करवा लें अगर आप एमपी एमएलए हैं तो, ताकि मैं उसमें अगर किसी प्रकार की बाधा भी हो जन्म कुंडली में तो उसका समाधान करके आपको मदद कर सकूं मंत्री बनने में। आप उदार प्रकृति के व्यक्ति इस समय में हो सकते हैं। उदार का अर्थ ही होता है देवी और सज्जनों कि कोई कुछ मांगने आ जाए, किसी की मदद करना, किसी को सहायता करना। इस समय में आप ऐश्वर्य संपन्न, धन दौलत से संपन्न रहेंगे। पैसों की बहुत ज़्यादा कमी जो है आप महसूस नहीं करेंगे। लोकमान्य की उपाधि दी जाएगी। हर तरफ से समाज के लोग आपको प्रतिष्ठा देंगे, हर तरफ से समाज के लोग आपको मान सम्मान देंगे और आप उसके लायक भी हैं। तो देवी और सज्जनों, हर मामले में मेष राशि वालों के लिए ये जो समय है 1 जनवरी से 13 फरवरी का, वो बहुत अच्छा महसूस हो रहा है। देवी और सज्जनों, हमने बताया था कि सम्मान और धन दोनों प्राप्ति के योग हैं। तो सम्मान की तो प्राप्ति विभिन्न प्रकार से आपको हो रही है, धन की प्राप्ति भी हो रही है, आप ऐश्वर्य संपन्न कहला रहे हैं, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ों की आपको प्राप्ति हो रही है, आपको इसका लाभ मिल रहा है। देवी और सज्जनों, उम्मीद करता हूं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा, अच्छा लगा होगा। आपके लिए इस वीडियो को अगर आप लाइक कर दें तो मैं उसी को अपना इस वीडियो को देखने के बदले की दक्षिणा समझूंगा। 5 लोगों को शेयर कर देंगे तो आपका बहुत बहुत आभारी रहूंगा। और अगर आपके साथ अच्छी घटनाएं नहीं हो रही हैं तो अपनी जन्म कुंडली अथवा हस्तरेखा दिखाने के लिए मुझसे संपर्क करें। Seven zero six two seven five seven double nine six पर मैं दोनों हाथ की हथेली का फोटो और जन्म तारीख, जन्म समय भेजें। आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करके इसके बेल आइकन के बटन को दबा दें। आप सभी का एक बार और धन्यवाद। राधे राधे।